हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ फ्रेंड्स। फ्रेंड्स तो मेरे यहाँ तो चल रहा है बारिश का मौसम और बारिश के मौसम में कुछ स्नैक्स खाने को मिल जाए, कुछ पकौड़ियाँ सकौड़ियाँ खाने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो मेरे पास रखी थी भिंडी और मैंने इससे बनाए हैं भिंडी के स्नैक्स या कह लो कुरकुरी भिंडी। इसको आप सॉस के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं। भिंडी के स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली है भिंडी। इनको धो के अच्छे से सुखा लिया है। अब इनको दोनों साइड से काट लेंगे और बीच में से काट के और फिर इसके चार पार्ट कर लेंगे। हमें भिंडी को लंबा लंबा ही काटना है। आप चाहें आपकी भिंडी ज़्यादा लंबी है तो आप बीच में से भी कट लगा सकते हो। ऐसे ही हम अपनी सभी भिंडी रेडी कर लेंगे लंबी लंबी। आप चाहें तो भिंडी के बीज भी निकाल सकते हैं। भिंडी का सूखा होना काफ़ी ज़रूरी है। आप चाहें तो भिंडी को पहले ही धो के रख सकते हैं। बीच में आप अपने बाकी के काम भी निपटा सकते हैं और या फिर आप तुरंत भिंडी धो रहे हैं तो उन्हें सूती कपड़े से पोंछ के उनकी पूरी नमी हटा देना। यदि भिंडी में नमी रह गई तो बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाएगी। और ऐसे जैसे ये भिंडी लंबी है तो मैं इसको बीच में से काट रही हूँ। ऐसे ही हम अपनी पूरी भिंडी रेडी कर लेंगे। तो मैंने अपनी पूरी भिंडी काट ली है। अब मैं इसे एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। हमने लिया है धनिया पाउडर, मिर्च, हल्दी और नमक। सबसे पहले हम हल्दी ऐड करेंगे, फिर रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पाउडर भी हम अभी ऐड कर दें, कर देते हैं। नमक हम बाद में ऐड करेंगे। मसालों को अच्छे से भिंडी में मिक्स कर लेते हैं ताकि हमारी सभी भिंडी पे मसाले अच्छे से कोट हो जाए। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन बाइंडिंग के लिए। मैं इसमें ऐड करूँगी तीन चम्मच बेसन। बेसन की मात्रा आप थोड़ी कम या ज़्यादा भी रख सकते हो। आप इसमें चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हो। चावल के आटे से भी भिंडी कुरकुरी बनती है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमें पहले नहीं डालना है क्योंकि नमक से नमी होती है और हमारी भिंडी पानी छोड़ देगी। खटाई के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू। आपके पास अमचूर पाउडर है तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। अभी दोनों हाथों से इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी सभी भिंडी को, भिंडी पर बेसन अच्छे से कोट कर देंगे। और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ। हमने ले लेना है कढ़ाई में तेल और इसे गर्म होने के लिए रख देते हैं और तेल को फुल गरम करेंगे। तेल जब जैसे ही फुल गरम हो जाएगा हम अपनी भिंडी इसमें डालेंगे। आप देख सकते हैं कि भिंडी नमी पकड़ चुकी है। ये देखिए।
मसाले डालने के बाद भिंडी को बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं रखना है। इधर हमारा तेल भी गर्म हो गया है। हम एक भिंडी डाल के देखते हैं कि तेल अच्छे से गर्म हो गया है या नहीं। तेल अच्छे से गर्म हो गया था तो हमने अपनी बाकी भिंडी भी इसमें डाल दी है। आंच को हमने रखा है फुल तेज और हम 50 परसेंट तक भिंडी को फुल आंच पे पकाएँगे और उसके बाद हम थोड़ा सा उसको स्लो कर देंगे ताकि हमारी भिंडी कुरकुरी बने। बीच में हम अपनी भिंडी को हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी भिंडी 50 परसेंट तक पक चुकी है। अब हम आंच को कर देंगे स्लो और एक दो मिनट के लिए इसे अच्छा गोल्डन होने तक और फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी भिंडी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। मैंने प्लेट में लगा दिया एक टिश्यू पेपर और इस पेपर पे हम हमारी कुरकुरी भिंडी निकालेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल नैपकिन पे ही रह जाए। ऐसे ही ऐसे ही हम अपनी नेक्स्ट बैच की भिंडी भी रेडी कर लेंगे। तो तो फ्रेंड्स, आपने भिंडी की सब्ज़ी तो बहुत खाई होगी, लेकिन कुरकुरी भिंडी किस किस ने खाई है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ऐसे ही हम अपनी नेक्स्ट बैच की भिंडी भी डाल देंगे और सेम सेम मेथड से इन्हें भी फ्राई कर लेंगे और अपनी सभी भिंडी इसी तरीके से फ्राई करेंगे। और ये भिंडी बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी बनती है। इनको आप रोटी के साथ, सॉस के साथ या ऐसे भी खाते हैं ना तो भी बड़ी ही टेस्टी बनती है। सब्ज़ी तो हम सभी खाते हैं भिंडी की, लेकिन कुरकुरी भिंडी आप में से किस किस ने खाई है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो हमारी ये भिंडी भी रेडी हो गई है, इसे भी निकाल लेते हैं प्लेट में। और हाँ फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। और भिंडी को मैंने निकाल लिया है प्लेट में और इसे मैं सर्व करूँगी सॉस के साथ। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।